हेलो फ्रेंड्स, Poonam's kitchen में आपका स्वागत है। और आज मैं लेकर आई हूँ kala chana और aloo ki sabji की रेसिपी। क्या आप सब्जियाँ खाकर बोर हो गए हैं और कुछ चटपटा खाना चाहते हैं? तो फिर ये kala chana और aloo ki sabji आपके मुंह का स्वाद बदल देगा। इस सब्जी को हम बिल्कुल ढाबा स्टाइल बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरह से आप इसे ज़रूर बनाकर देखें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं kala chana और aloo ki sabji. तो यहाँ kala chana और aloo ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप kala chana या देसी चना। चने को हम सात से आठ घंटे के लिए या रात भर के लिए भिगो के रख देंगे। तो देखिए मैंने इसे रात भर भिगो के रख दिया था, तो अब ये अच्छी तरह से फूल गया है। अगर आपके पास समय कम है तो आप इसमें गर्म पानी डालकर चार घंटे के लिए भिगो दें, तब भी ये अच्छी तरह से भीग जाता है। और इसके बाद हम लेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू। आलू को मैंने छील लिया है और धोकर इस तरह बड़े टुकड़ों में काट लिया है। और अब हम सब्जी के लिए सूखे मसाले को तैयार कर लेंगे। तो एक कटोरी में हम लेंगे आधा टीस्पून हल्दी, एक teaspoon Kashmiri red chilli powder और एक teaspoon regular red chilli powder. यहाँ पे मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और अब हम डालेंगे डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे। इस तरह सूखे मसाले भिगोने से इसका टेस्ट निखर के आता है। मसाले का पेस्ट बनके तैयार है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। और अब हम गैस पे एक कुकर रखेंगे और इसमें डाल देंगे चार टेबलस्पून तेल। फ्लेम को हमें यहाँ पे मीडियम पे रखना है। और इसके बाद हम तेल में खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो खड़े मसाले में मैंने लिया है एक टीस्पून जीरा, आठ से दस काली मिर्च, दो दालचीनी के टुकड़े और एक बड़ी इलायची। और यहाँ पर पाँच छः लौंग ली है, तो इसे हम तेल में ऐड कर देंगे। अब खड़े मसालों को हम तेल में दस से पंद्रह सेकंड के लिए चटकने देंगे। खड़े मसाले भुन गए हैं। अब हम इसमें दो बारीक कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। अब प्याज को हमें बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। प्याज को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये लाइट ब्राउन कलर के ना हो जाए। जब तक यहाँ प्याज फ्राई हो रहे हैं तब तक हम टमाटर का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च और दो टेबलस्पून kala chana. इन सभी चीज़ों का हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये लीजिए पेस्ट बनके तैयार है। अब यहाँ प्याज लाइट ब्राउन कलर की हो गई है, तो इसी तरह से हमें प्याज को फ्राई करना है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं एक टेबलस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट। अब अदरक लहसुन की पेस्ट को भी हम कच्चा फ्लेवर जाने तक फ्राई कर लेंगे। दो मिनट तक चलाने के बाद अदरक लहसुन भी भुन गई है। तो अब हम इसमें मसाले का पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने बनाया था।
अब सूखे मसाले के पेस्ट को हमें आधे मिनट तक चला लेना है। तो ये लीजिए, सूखे मसाले भी भुन गए हैं। तो अब हम इसमें टमाटर की पेस्ट को ऐड कर देंगे। अब टमाटर के पेस्ट को भी हमें अच्छी तरह से भून लेना है, या फिर मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से तेल सेपरेट ना हो जाए। टमाटर की पेस्ट में हमने चना पीस के डाला है, इससे ग्रेवी में थिकनेस आएंगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाते हैं। अब मसाले को हम कभी मीडियम और कभी लो फ्लेम करके अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये देखिए, अब ये मसाला बहुत अच्छे से भून गया है और इसका तेल भी सेपरेट दिखाई दे रहा है। इसी तरह से हमें मसाले को भूनना है। अब इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी ऐड कर देंगे और साथ में ऐड करेंगे एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे कटे हुए आलू और आलू को मसाले में मिक्स कर लेंगे। और अब हम चने को इसमें ऐड कर देंगे और चने को भी हम मसाले में मिक्स कर लेंगे। मसाले का पानी भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। अब हम चना और आलू को एक मिनट तक मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। एक मिनट बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक ग्लास पानी और इसे मिक्स कर लेंगे। नमक कम लग रहा है तो थोड़ा नमक ऐड कर देंगे। आप इस टाइम नमक को चेक कर लें और अब एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए, ग्रेवी में उबाल आ गया है। और अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। अब हम इसे फुल फ्लेम में एक सीटी आने तक और उसके बाद लो फ्लेम में पाँच मिनट तक कुक करेंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पे कुकर पूरी तरह से ठंडा हो गया है, तो चलिए अब इसे खोल लेते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार chana aloo ki sabji बनकर तैयार है। तो यहाँ सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा आया है और ये सब्जी बहुत ही खुशबूदार बनी है। अब चेक कर लेते हैं कि चना पका है कि नहीं। तो ये देखिए, चना बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसमें लास्ट में ऐड कर देंगे बारीक कटा हरा धनिया और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए, बिल्कुल ढाबा स्टाइल chana aloo ki sabji बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इस सब्जी को आप रोटी, चावल, पूरी, पराठे किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत आसान रेसिपी है और एक ही बर्तन में बनकर तैयार हो जाती है। इस तरह ज़रूर बनाकर देखें, आपको ये सब्जी बहुत पसंद आएंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये kala chana और आलू की सब्जी की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दें। और अभी तक आपने मेरे चैनल poonamskitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।